नमस्कार, study with MS YouTube channel में आपका स्वागत है। आज हम सॉल्व करेंगे कंडक्टर का एग्जाम जो हमीरपुर स्टाफ, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन द्वारा कंडक्ट करवाया गया था 18 अक्टूबर 2020 को। इसमें हम जीके सेक्शन लेंगे। आइए देखते हैं पहला प्रश्न, बेरी बेरी रोग किस विटामिन बी सॉरी विटामिन की कमी से होता है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी। शरीर में जल की अधिकता के परिणाम स्वरूप होता है। इसका भी सही उत्तर होगा ऑप्शन डी। अगला प्रश्न है, दर्द निवारक दवा को कहते हैं। इसका सही उत्तर भी है ऑप्शन डी। प्रश्न नंबर चार है, पेसमेकर संबंधित है। इसका भी ऑप्शन डी सही उत्तर है। प्रश्न नंबर पाँच है, आयरन प्रचुर मात्रा में पाया जाता है हरी सब्जियों में। ऑप्शन ए सही उत्तर है। चक्रवात संबंधित है प्रति चक्रवात से, उसी तरह जैसे बाढ़ संबंधित है। ऑप्शन डी सही है, सूखा। अगला प्रश्न है, अंग्रेजी वर्णमाला में बी डी जी से सी एफ जी है, उसी प्रकार ई जी जे से एफ I am संबंधित है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। जो बाकी लर्निंग रीजनिंग के क्वेश्चन है वो हम इस वीडियो में नहीं करेंगे, उसके लिए एक सेपरेट पार्ट आएगा। तो आइए देखते हैं अगला प्रश्न, हाल ही में किसको उनतीसवां सरस्वती सम्मान पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो यह किया गया है वासुदेव मोही को। ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न नंबर सत्रह है, हाल ही में फ्रेंच गुयाना से कौन सा भारतीय उपग्रह प्रक्षेपित किया गया था? यह था जी सैट थर्टी। ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न नंबर अठारह है, भारतीय सैन्यों द्वारा हाल ही में संपन्न हुए सबसे बड़े विमानवाहित अभ्यास का नाम क्या था? यह था विंग्ड राइडर। ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न नंबर उन्नीस है, हाल ही में भारत के पहले मानव अंतरिक्ष मिशन के लिए कितने भारतीय अंतरिक्ष यात्रियों का चयन हुआ था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन चार, ऑप्शन सी चार। प्रश्न नंबर बीस है, हाल ही में राष्ट्रपति के द्वारा घोषित किए गए संवैधानिक संशोधनों के बाद किस देश की संपूर्ण सरकार ने त्यागपत्र दे दिया था? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी रूस। प्रश्न नंबर इक्कीस है, कौन सा राज्य 2020 को सुशासन संकल्प वर्ष के रूप में मनाने जा रहा है? तो यह है हरियाणा। ऑप्शन सी सही उत्तर है। प्रश्न नंबर बाईस है, हाल ही में इलिसू डैम जो समाचारों में था किस देश का है? तो यह टर्की का है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। किस कंपनी ने भारत की पहली ऑडियो सेवा सुनो की हाल ही में शुरुआत की? तो यह ऑडिबल कंपनी ने की थी। ऑप्शन बी सही उत्तर है। तेरहवें दक्षिण एशियाई खेल 2019 में कौन सा देश पदकों की तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा? तो यह भारत था। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, डेढ़ सौ रणजी मैच खेलने वाला पहला भारतीय कौन है? वह है वसीम जाफर। ऑप्शन सी सही उत्तर है। हिमाचल प्रदेश का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है पचपन हजार छः सौ तिहत्तर kilometre square kilometre. Option A सही उत्तर है। 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश का लिंगानुपात नौ सौ बहत्तर है। ऑप्शन सी सही उत्तर है।
प्रश्न नंबर अट्ठाईस है, हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले का मुख्य मुख्यालय है रिकोंग पियो। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कृत्रिम झील है गोविंद सागर। गोविंद सागर कृत्रिम झील है सबसे बड़ी। अगर प्राकृतिक झील की बात करेंगे तो प्राकृतिक झील सबसे बड़ी है रेणुका। प्रश्न नंबर तीस है, हिमाचल प्रदेश में सबसे छोटा वन्य जीव अभ्यारण्य है शिली, जो सोलन जिला में है। हिमाचल प्रदेश में रावी का उद्गम स्थान कहाँ है? तो यह है बड़ा भंगाल। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर बत्तीस है, हिमाचल प्रदेश के कौन से जिले में गसोता मेला मनाया जाता है? हमीरपुर जिला में मनाया जाता है ये। प्रश्न नंबर तैंतीस है, हिमाचल प्रदेश में कौन से जिले का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? हमीरपुर जिले का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है और यहाँ की जो क्षेत्रफल के हिसाब से यह सबसे छोटा जिला है। अगला प्रश्न है, साच दर्रा चंबा को जोड़ता है पांगी से। प्रश्न नंबर पैंतीस है, हिमाचल प्रदेश में क्योंथल राजसी राज्यों का संस्थापक कौन था? तो इसके संस्थापक थे गिरिसेन। ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न नंबर छत्तीस है, सुंदरनगर का पुराना नाम था बनेड। ऑप्शन डी सही उत्तर है। किस वर्ष Himachal Pradesh school education board की स्थापना हुई थी? तो यह हुई थी उन्नीस सौ उनहत्तर में। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश में रिवर राफ्टिंग का आरंभ किस वर्ष हुआ था? तो इस प्रश्न में थोड़ा सा डाउट है, अगर किसी को पता है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसे इसका सही उत्तर दें। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में कुल कितनी विधानसभा सीटें हैं? तो हिमाचल प्रदेश के लाहौल स्पीति जिले में केवल एक विधानसभा सीट है। अगला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश के परिवहन मंत्री कौन है? वर्तमान में जो परिवहन मंत्री है वो है विक्रम सिंह, परंतु यहाँ पर जो ऑप्शन है वो है गोविंद सिंह ठाकुर। और जब शायद ये पेपर सेट किया होगा तो उस समय गोविंद सिंह ठाकुर परिवहन मंत्री रहे होंगे, तो यहाँ दी गई ऑप्शनों के ऑप्शनों में तो केवल गोविंद सिंह ठाकुर ही सही उत्तर होगा। हो सकता है ये प्रश्न स्क्रैप हो जाए। गांधी जी पहली बार शिमला कब आए थे? तो ये 1921 में आए थे। अगला प्रश्न है, भारत में शिमला को ब्रिटिश राज्यों की ग्रीष्मकालीन राजधानी किसने बनाया था? तो यह बनाया था sir John Lawrence. Option B सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, हिमाचल सड़क परिवहन निगम एचआरटीसी किस वर्ष अस्तित्व में आया? तो यह आया था उन्नीस सौ चौहत्तर में। हिमाचल प्रदेश में सूर्य मंदिर किस स्थान पर स्थित है? तो यह नीरथ में है। हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर वॉर मेमोरियल है? यह धर्मशाला में है। ऑप्शन बी सही उत्तर है। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में पराशर झील स्थित है? तो यह मंडी में है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। हिमाचल प्रदेश का सबसे बड़ा अदरक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है? सबसे बड़ा उत्पादन करने वाला जिला है सिरमौर। ऑप्शन ए सही उत्तर है।
हिमाचल प्रदेश में प्रथम पंचवर्षीय योजना के लिए कुल आवंटित धनराशि है पाँच पॉइंट दो सात करोड़। नाथपा झाकड़ी परियोजना में हिमाचल का हिस्सा है पच्चीस परसेंट। ऑप्शन डी सही उत्तर है। Buddhist monastery in Himachal Pradesh पुस्तक के लेखक है ओसी हांडा। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, गुरु गोविंद सिंह ने दशम ग्रंथ का प्रमुख अंश कहाँ लिखा था? तो यह लिखा था पौंटा साहिब में। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। पहाड़ी चित्रकला का सबसे पुराना शैली है बसोली शैली है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अमृता शेरगिल कौन थी? तो यह एक प्रतिष्ठित भारतीय चित्रकार थी। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। हिमाचल प्रदेश के किस जिले में दियोट सिद्ध मंदिर है? तो इसका ऑप्शन डी सही उत्तर होगा, क्योंकि जो दियोट सिद्ध है वो हमीरपुर जिले से संबंधित है। भुंडा उत्सव प्रत्येक डैश के बाद मनाया जाता है, तो यह बारह वर्ष के बाद मनाया जाता है। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, सिंधु घाटी के लोगों का इनमें से कौन सा मूल भोजन था? तो यह था जौ। अगला प्रश्न है, ऋग्वेद में समाहित है, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, ईश्वर के सम्मान में श्लोक। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, बिंबिसार किस वंश से संबंधित है? तो यह हर्यंक वंश से संबंधित थे। तेईसवें तीर्थ तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ। ऑप्शन सी सही उत्तर है। चंद्रगुप्त द्वितीय की दूसरी राजधानी थी उज्जैन। ऑप्शन सी सही उत्तर है। कादम्बरी किसके द्वारा लिखा गया? यह बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया। अगला प्रश्न है, सेन वंश का संस्थापक कौन था? तो यह विजय सेन थे। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर 103 है, भारत का पहला मुस्लिम हमलावर था Muhammad bin Qasim. Option D सही उत्तर है। नौरोज प्रवर्तित किया गया था बलबन द्वारा। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। 105 प्रश्न नंबर है, अकबर ने पानीपत का द्वितीय युद्ध किससे लड़ा था? यह हेमू से लड़ा था। ऑप्शन बी सी सही उत्तर है। सिखों के अंतिम धर्म प्रचारक थे गुरु गोविंद सिंह। प्रश्न नंबर 107 है, शिवाजी की राजधानी थी रायगढ़। ऑप्शन बी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारत का पहला गवर्नर जनरल ये था विलियम बेंटिक। ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर 109 है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब हुई थी? यह हुई थी अठारह सौ सतानवे ईस्वी में। आर्य समाज आंदोलन का प्रारंभ किसने किया था? यह किया था स्वामी दयानंद सरस्वती ने। Option A. Question 111, Mumbai में पहली भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक कब हुई थी? तो यह अठारह सौ पचासी में हुई थी। पहले भारतीय सिविल सेवक थे S N Banerjee. Option A सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, भारत में सविनय अवज्ञा की अपनी प्रथम लड़ाई गांधी जी ने कहाँ जीती थी? तो यह जीती थी चंपारण में। ऑप्शन डी सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और इसे मैं लेकर रहूंगा, किसने कहा था? बीजी तिलक ने, बाल गंगाधर तिलक ने। और प्रश्न नंबर 115 है, भारत के प्रथम उप, उप प्रधानमंत्री कौन थे? तो ये थे वल्लभ भाई पटेल, ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न नंबर 116 है, इनमें से कौन सी प्राथमिक चट्टानें कही जाती है? तो ये आग्नेय चट्टानों को कहा जाता है, ऑप्शन ए सही उत्तर है। रिक्टर स्केल का उपयोग क्या नापने के लिए किया जाता है? यह भूकंप की तीव्रता नापने के लिए किया जाता है, ऑप्शन सी सही उत्तर है। सियाचिन हिमनद स्थित है, यह काराकोरम श्रृंखला में स्थित है, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। वायुमंडल का सबसे निम्नतम स्तर है क्षोभ मंडल, ऑप्शन ए सही उत्तर है। क्वेश्चन 120 है, सामान्यतः किस ऊंचाई पर पक्षाभ मेघ पाए जाते हैं? तो यह 6 से 12 किलोमीटर की ऊंचाई पर पाए जाते हैं। वह महासागर जिसकी गहराई सबसे अधिक है, तो यह प्रशांत महासागर है। प्रश्न 122 है, उच्च ज्वार भाटा को यह भी कहा जाता है, तो इन्हें कहा जाता है बहत ज्वार, स्प्रिंग टाइड्स, ऑप्शन बी सही उत्तर है। क्वेश्चन 123 है, पादप जो अपना पादप जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं कहलाते हैं ऑटोट्रॉप्स, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। ओजोन क्षीणता का मुख्य कारण है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ऑप्शन बी सही उत्तर है। अगला प्रश्न, किस महाद्वीप में सबसे अधिक जनसंख्या है? तो यह एशिया महाद्वीप है। किस पेड़ की छाल से कुनैन निष्कर्षित किया की जाती है? तो यह सिनकोना वृक्ष है, ऑप्शन बी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, कौन सा देश विश्व का चीनी का कटोरा कहा जाता है? जिसे क्यूबा नाम से भी, क्यूबा जो देश है इसे विश्व चीनी का कटोरा कहा जाता है। अगला प्रश्न है, मानसून क्षेत्र में अधिकतम वर्षा होती है, तो यह ग्रीष्म ऋतु में होगी। न्यूजीलैंड की राजधानी को जो न्यूजीलैंड न्यूजीलैंड की राजधानी वो है वेलिंगटन, ऑप्शन डी सही उत्तर है। भारत की के सबसे उत्तरी बिंदु पर सूरज की किरणें हमेशा होती है तिरछी, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। हिमालयों की रानी है कंचनजंगा, ऑप्शन बी सही उत्तर है कंचनजंगा। अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है? तो यह नर्मदा नदी गिरती है। सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी होती है जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन डी सही उत्तर है। भारत में हीरा खदानें कहाँ स्थित है? यह मध्य प्रदेश में है। प्रश्न नंबर 135 है, भारत में कॉफी का उत्पादन में अग्रणी है कर्नाटक, ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी भारतीय संविधान की एक विशेषता नहीं है? तो यह है ऑप्शन बी, सरकार का अध्यक्षीय स्वरूप। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक वयस्क मताधिकार प्रदर्शित करता कि भारत क्या है? एक प्रजातांत्रिक देश है, ऑप्शन सी सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, शिक्षा विषय संबंधित है तो यह समवर्ती सूची से संबंधित है। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। भारत संघ में एक नए राज्य को स्वीकृति कौन देता है? तो यह संसद देती है। ऑप्शन डी सही उत्तर है। भारतीय संविधान में किस संशोधन के द्वारा मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया? तो यह था बयालीसवां संविधान संशोधन, जिसे मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति अपना इस्तीफा किसे दे सकते हैं? तो यह उपराष्ट्रपति को दे सकते हैं। ऑप्शन डी सही उत्तर है। मंत्रिपरिषद की बैठक का सभापति कौन होता है? तो यह प्रधानमंत्री होते हैं। राज्यसभा का सभापति होता है भारत के उपराष्ट्रपति। क्वेश्चन एक सौ चौवालीस है, भारतीय संसद है द्विसदनीय। ऑप्शन बी सही उत्तर है। क्वेश्चन एक सौ पैंतालीस है, मुख्यमंत्री की नियुक्ति होती है राज्यपाल द्वारा। क्वेश्चन एक सौ छियालीस है, किन दो राज्यों का एक उच्च सॉरी एक उभय उच्च न्यायालय है? High court, common high court किसका है? हरियाणा और पंजाब का। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। भारत में कितनी बार राष्ट्रपति ने आर्थिक आपातकाल की घोषणा की है? तो यह कभी भी नहीं हुई है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। बिना दल के प्रजातंत्र के पक्ष में कौन था? ये थे जेपी नारायण। सार्वजनिक क्षेत्र में विनिवेशीकरण कहलाता है, इसे प्राइवेटाइजेशन कहते हैं, निजीकरण। ऑप्शन डी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, taxation is a tool of, कराधान एक साधन है राजकोषीय नीति का। ऑप्शन बी सही उत्तर है। नीली क्रांति संबंधित है, जो नीली क्रांति वो मछली उत्पादन से संबंधित है। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। आंतरिक व्यापार संबंधित है शेयर मार्केट से। वैश्वीकरण का अर्थ है घरेलू अर्थतंत्र का विश्व अर्थतंत्र से समेकन। ऑप्शन ए सही उत्तर है। क्वेश्चन एक सौ चौवन है, भारतीय अर्थतंत्र है यह मिश्रित अर्थतंत्र, जो इंडियन इकोनॉमी है वो मिक्स्ड इकोनॉमी है। राष्ट्रीय आय है तो राष्ट्रीय आय साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद है। ऑप्शन बी सही उत्तर है। गुरुत्वाकर्षण का सार्वभौमिक नियम प्रतिपादित किया था न्यूटन ने। ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, किसी निकाय द्वारा उसके गति के गुण द्वारा धारित ऊर्जा है। The energy possessed by a body by virtue of its motion is. Option B सही उत्तर होगा, काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा। अगला प्रश्न है क्वेश्चन वन फाइव एट, पदार्थ की भौतिक गति के द्वारा ऊष्मा का स्थानांतरण कहलाता है, तो इसे कन्वेक्शन कहते हैं, संवहन। ऑप्शन बी सही उत्तर है। मानव कर्ण की श्रवण परास है, the audible range for human ear is, तो यह है बीस हर्ट्स से बीस हजार हर्ट्स तक। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। प्रश्न एक सौ साठ है, चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकता है, ये उड़ सकता है अल्ट्रासोनिक के कारण, जो अल्ट्रासोनिक वेव्स है उनके कारण यह उड़ सकता है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। क्वेश्चन एक सौ सिक्सटी वन है, दाढ़ी बना बढ़ाने दाढ़ी बनाने के लिए किस दर्पण का उपयोग होता है? तो यह है कनकेव मिरर, अवतल दर्पण का। ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न एक सौ बासठ है, विद्युत बल्ब में फिलामेंट बना होता है, यह टंगस्टन का बना होता है। जो विद्युत बल्ब में फिलामेंट होता है यह टंगस्टन का। ऑप्शन डी सही उत्तर है। हाइड्रोजन बम आधारित होता है, जो हाइड्रोजन बम बनाया जाता है वो नाभिकीय संलयन द्वारा बनाया जाता है, न्यूक्लियर फ्यूजन द्वारा। क्वेश्चन 164 है, शीशा संचायक सेल में कौन सा एसिड प्रयुक्त होता है? तो यह होता है सल्फ्यूरिक एसिड। ऑप्शन डी सही उत्तर है। ब्लीचिंग पाउडर है कैल्शियम क्लोराइड। ऑप्शन ए सही उत्तर है। प्रश्न एक सौ छियासठ है, ऊष्मा और विद्युत का सुचालक कौन होता है? तो यह ग्रेफाइट है। अगला प्रश्न है, कांसा है एक, यह मिश्रण है। ऑप्शन सी सही उत्तर है। क्वेश्चन 168 है, कांच श्रेष्ठ वर्णित है, glass is best described as, तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी एक अति शीतित द्रव के रूप में। एक सौ उनहत्तर है, इनमें से कौन सा संश्लेषित बहुलक है? तो यह नाइलॉन है। ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। प्रश्न नंबर 170 है, इनमें से कौन सा एक वास्तविक सर्प नहीं है? तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी कांच गोधिका, ग्लास स्नेक। तो ये थे हमारे कंडक्टर पोस्ट कोड सात सौ बासठ के क्वेश्चन पेपर। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you. जो इसका पीडीएफ है इस क्वेश्चन पेपर का वो हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, आप वहां से इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं। Thank you so much.